Hello Friends, Welcome to my Channel तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे UPAPO 2021 का सीलेबस क्या रहेगा और वीडियो स्टार्ट से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब इस चैनल फोर मोर अपडेट्स फोर जुडिशियरी तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले UPAPO त्री स्टेजिस में डिस्ट्रिब्यूटेड है प्रेलिम्री एग्जमिनेशन रिटन में एग्जमिनेशन और इंटर्व्यू प्री हमेशा अब्जेक्टिव होता है मिन्स MCQ और रिटन मेंश एग्जमिनेशन ओल्वेश सब्जेक्टिव टाइब होता है मिन्स आपको ऐसे की तरह पूरे अंसर्स लॉंग में लिखने पड़ते हैं तो सबसे पहले हम डिसकस करते हैं वट इस प्री एग्जमिनेशन प्री एग्जमिनेशन टू पार्स में डिवाइड है सबसे पहले पार्ट वन डिसकस करें जन्रल साइंस अब हम चलते पार्ट टू में पार्ट टू इस अफ लीगल पार्ट आईपीची थर्टीव ग्वेशन इंडियन एविदेंस एक्ट ट्वेशन CRPC 25 questions and UP Police Act and Regulation 15 questions और नाव वी विल गो तो आट्स मेंस, रिटेन एग्जमिनेशन यह 400 मार्क्स में 4 इकोल वेटिज में डिवाइड है आप देख सकते हैं General Knowledge 100 मार्क्स है General Hindi 100 मार्क्स Criminal Law and Procedure 100 मार्क्स Law of Evidence 100 मार्क्स और इसके बाद हम आते हैं Interview आपका 50 मार्क्स का होता है तो overall मापको बता दूँ आपके preliminary examination के मार्क्स count नहीं होते आपके result में result में आपके mains और interview के होते हैं it means mains के 400 मार्क्स and interview के 50 मार्क्स total आपका result 450 मार्क्स में से बनेगा जो आपका final result decide करेगा और आज की वीडियो इतनी अगर आपको कोई query है regarding UPAPO या किसी भी Judiciary से आप मुझे comment box में पूछ सकते हैं please subscribe this channel for more updates for Judiciary and low related vacancy thank you